एक साल पूरा होने पर पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन ने अपने किए हुए काम का एक रिपोर्ट कार्ड पेश किया है। 9 फरवरी 2021 को नितिन नवीन ने पथ निर्माण विभाग में मंत्री पद का पदभार लिया था। इसी मौके पर मंत्री नितिन नवीन ने बताया है कि एक साल के दौरान पटना समेत पूरे राज्य में सड़क पुल निर्माण करवाए गए हैं और ऐसी कई बड़ी योजनाओं को भी क्रियान्वित किया गया। मंत्री ने यह भी कहा कि पटना, कोलकाता समेत बिहार में भी चार एक्सप्रेसवे बनाए जाएँगे। एक्सप्रेसवे बनने से बिहार के लोगों को काफी सहूलियत होगी। उन्होंने ये भी कहा कि डबल इंजन की सरकार का पूरा लाभ हमें मिला है। कई बड़ी योजनाओं को मूर्त रूप दिया गया है और साथ ही केंद्र सरकार की मदद से बिहार लगातार आगे बढ़ रहा है। उन्होंने ये भी कहा कि अपने विभाग की तारीफ करके कि अपने विभाग की तरफ से उपलब्धियाँ और भविष्य में होने वाले क्रियान्वित योजनाओं के बारे में भी उन्होंने जानकारी दी। नालंदा सांसद कौशलेंद्र कुमार ने भारत सरकार के रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने इस्लामपुर पटना स्पेशल एक्सप्रेसवे और नटेसर फतुहा रेलगाड़ी को वास्तविक मेमू संख्या से बहाल करने का अनुरोध किया है। नालंदा सांसद ने कहा कि बीते एक साल से इस्लामपुर से पटना तक और नटसेर से फतुहा के बीच मेमू गाड़ियों का संचालन स्पेशल एक्सप्रेसवे संख्या के साथ किया जा रहा है। इसी के परिणाम स्वरूप उपरोक्त सभी गाड़ियों को किराया सीधे दुगना हो गया है। साथ ही कोरोना काल से पूर्व जहाँ यात्रियों को मात्र 20 रुपए का यूटीएस अनारक्षित टिकट मिलता था, तो वहीं आज ये 40 हो चुका है, यानी कि 40 रुपए में ये टिकट मिल रहा है। बता दें कि 15 नवंबर 2021 को रेलवे बोर्ड के आदेश अनुसार देश भर में मेल, एक्सप्रेस, सुपरफास्ट या राजधानी जैसी सभी गाड़ियों का किराया कोरोना पूर्व की भांति पहले से ऐसा करने का बहाल करने का निर्णय लिया गया था, लेकिन आज भी उपरोक्त वर्णित गाड़ियों में दोगुना किराया और टिकट ही मान्य होता है। दानापुर मंडल स्वयं कई गाड़ियों के स्पेशल किराए खत्म कर चुका है, लेकिन इसके बावजूद उनके संसदीय क्षेत्र में संचालित सभी गाड़ियों में मेमू गाड़ियों में आज भी महँगा और दोगुना का किराया वाला टिकट लिया जा रहा है। तो वहीं पटना में श्री गुरु गोविंद सिंह अस्पताल की जमीन की चार दीवारी के बाहर अतिक्रमण हटाने पहुँचे मजिस्ट्रेट को पुलिस की मौजूदगी में लोगों ने घसीटते हुए मारपीट की, साथ ही गाली गलौज भी की गई और पुलिस को मौके से खदेड़ दिया है। भीड़ का आक्रोश देखकर निगम कर्मी वहाँ से जान बचाकर भाग निकले, जबकि नगर निगम के अजीमाबाद अंचल के कार्यपालक पदाधिकारी नुरल हक शिवानी ने बताया है कि टीम के साथ कुछ लोगों ने हाथापाई की। इसी की जानकारी एसडीओ और नगर आयुक्त को दी गई, जिसके बाद नगर निगम की जमीन पर बने संप हाउस के पास अतिक्रमण हटाने के लिए डीएम के आदेश पर मजिस्ट्रेट, पुलिस बल और नगर निगम के अधिकारी और कर्मचारी जेसीबी के गुरुवार को पहुँचे, जहाँ पर लोगों का आक्रोश देखकर नगर कर्मी जान बचाकर भागने को मजबूर हो गए।
वहां मौजूद पुलिस बल ने भी अधिकारियों को बचाने का प्रयास नहीं किया। काफी देर तक जब अफरा तफरी बनी रही और इसी के साथ ही अब वार्ड पार्षद शोभा देवी और उनके प्रतिनिधि बलराम चौधरी ने बताया कि वार्ड संख्या 60 में खिरनी के पेड़ स्थित नगर निगम के भूखंड पर नया जलापूर्ति केंद्र बनाना है। ऐसे में अतिक्रमण की वजह से एक साल से योजना बाधित है। अतिक्रमण की शिकायत वरीय अधिकारियों से भी की गई, लेकिन मजिस्ट्रेट राकेश कुमार टीम लेकर जब पहुंचे तो उनके साथ मारपीट की गई। एसडीओ मुकेश रंजन ने बताया कि दोषी लोगों पर कानूनी कार्रवाई जल्द की जाएगी।